नमस्कार दोस्तो वेलकम टू आसे अस्ट्रोलोजी मैं नीतु सिंग दोस्तो अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अगर आप मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि वीडियो की जानकारी आप सभी लोगों को मिलती रहे अगर किसी महिला का चहरा पिता से मिलता है और पुरुष का चहरा माता से मिलता है तो सामुत्रिक सास्ट के अनुसार ऐसे लोग कैसे होते हैं कैसा होता है इनका भागिख तो चलिए जानते हैं सामुत्रिक सास्ट के अनुसार अगर पुरुस का चहरा उसकी माता से मिलता है तो ऐसा पुरुस भागिशाली होता है, लंबी आयू वाला होता है, हर सुख सुदा को प्राप्त करने वाला होता है सामुत्रिक सास्ट के अनुसार अगर महिला का चहरा पिता से मिलता है तो ऐसी महिलाएं अत्यन्त शुक और भागिसाली होती हैं ये जिस घर में शादी करके जाती हैं वहाँ सुक सम्रिद्धी भर देती हैं ऐसी महिलाएं वुद्धिमान होती हैं किसी को दुख नहीं देती ये परिवार को जोड़ कर चलने वाली होती हैं ऐसी महिलाय तेजोसी संतान को जन्म देती हैं तो दोस्तों कैसी लगी मेरी जानकारी अगर अच्छी लगी तो वीडियो लाइक करें शेयर करें मुझसे जुणने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें फिर मिलेंगे जैमाता दी